Welcome to Care4Studies. तो आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर थ्री जो कि है Playing with Numbers. तो आज हम पढ़ने वाले हैं एक्सरसाइज नंबर 3.7 के Question 7 से लेके 9 तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सेवेंथ क्वेश्चन में यहाँ कहा गया है three tankers contain 403 litre, 434 litre and 465 litres of diesel respectively. Find the maximum capacity of a container that can measure the diesel of the three container exact number of times. तो तीन कंटेनर हैं, सॉरी तीन टैंक है, वन टू एंड थ्री, तीन टैंक है। एक की कैपेसिटी 403 दे रखी है, दूसरे की 434 लीटर और तीसरे की 465। अब हमें बताना है, हमें एक कंटेनर लेना है, उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी हो कि वो इन तीनों में जो डीज़ल है वो एग्जैक्टली मेजर कर ले और ऐसा ना हो कि थोड़ा सा किसी में से भी डीज़ल बच जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो देखो मैक्सिमम लिखा हुआ है, मैक्सिमम जब भी लिखा हो क्वेश्चन में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालोगे आप, है ना। तीनों का अगर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आ गया तो क्या होगा, वो तीनों, अ, में जो डीजल है उसको क्या करेगा, एग्जैक्टली डिवाइड कर देगा, है ना, एग्जैक्ट, अ, टाइम में डिवाइड करेगा। तो आप यही करो, यहाँ पे मैक्सिमम कैपेसिटी आपको निकालनी है तो आप एच सी एफ ले लोगे इन तीनों नंबर का। एच सी एफ लेने के लिए आपको फैक्टर निकालने पड़ेंगे तीनों के, तो कुछ इस तरह से कर दो। 403 का प्राइम फैक्टराइजेशन करो, थर्टीन इंटू थर्टी वन होता है, है ना, 31 को भी आप थर्टी वन वन ज़ा इस तरह लिख लो। 434 को आप two into two hundred seventeen, two hundred seventeen को सेवन इंटू थर्टी वन लिख सकते हो और thirty one, thirty one into one है। 465 को two into one fifty five, one fifty five को फाइव इंटू थर्टी वन और थर्टी वन को थर्टी वन इंटू वन लिख सकते हो। अब देखो तीनों को आप इस तरह लिखो, अ, क्या करोगे आप तीनों को, अ, जब आप फैक्टर लिखोगे तो आप देखोगे कि इनमें सिर्फ 31 ही कॉमन आ रहा है। देखो यहाँ भी क्या है, 403 का फैक्टर क्या है, थर्टीन इंटू थर्टी वन, जो 434 है उसका फैक्टर है क्या, two into seven into thirty one, और लास्ट जो 465 है इसका फैक्टर क्या है, two into five into thirty one, यही निकले हैं ना। अब देखो यहाँ भी 31, यहाँ भी 31 और यहाँ भी 31, सिर्फ यही कॉमन है। तो आप कह दोगे कि जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है तीनों का वो क्या है, दैट विल बी 31। और लास्ट में देखो वर्ड प्रॉब्लम है तो वर्ड्स में आपको पूरा लिखना पड़ेगा answer. Hence the maximum capacity of the required container is 31 litres.
नेक्स्ट पर आते हैं, एट्थ क्वेश्चन है, find the least number which when divided by six, fifteen and eighteen leave remainder five in each case. तो आपको वो लीस्ट नंबर लिखना है जो, जिसे जब हम सिक्स, फिफ्टीन और एटीन से डिवाइड करें तो हर केस में फाइव रिमाइंडर बचना चाहिए। तो देखो मतलब अगर जो भी इन तीनों का लोएस्ट, देखो लीस्ट नंबर निकालना है तो मतलब एलसीएम यहाँ पे यूज़ होने वाला है, ये तो पता है। अब देखो अगर मैंने तीनों का कॉमन फैक्टर निकाल लिया, सब तीनों का अगर मैंने लोएस्ट कॉमन फैक्टर निकाल लिया और जो भी लोएस्ट कॉमन फैक्टर निकलता है अगर मैंने उसमें फाइव ऐड कर दिया तो नेचुरल है, जब भी मैं एलसीएम को सिक्स से डिवाइड करूँगी तो फाइव रिमाइंडर आएगा ही। इसी तरह लोएस्ट कॉमन फैक्टर में अगर मैंने फाइव ऐड करके फिफ्टीन से डिवाइड किया तो उस केस में भी क्या लीव करेगा, वो फाइव रिमाइंडर आएगा। सिमिलरली एलसीएम प्लस फाइव, इसको अगर मैं एटीन से डिवाइड करूँगी तो क्या हो जाएगा, फाइव इस केस में भी रिमाइंडर आएगा। तो आपको यही करना है, एलसीएम निकालना है, जो भी एलसीएम आएगा उसमें फाइव ऐड कर देना, वही आपका आंसर होगा। तो देखो सबसे पहले इन तीनों का एलसीएम निकालने के लिए हमने फैक्टर निकाल लिए है ना, एक साथ ही फैक्टर निकाल लिए हैं, एलसीएम निकालेंगे। सिक्स को हम टू इंटू थ्री लिख सकते हैं, एटीन को टू इंटू नाइन लिख सकते हैं, फिफ्टीन टू की टेबल में नहीं आता इसलिए टू इंटू फिफ्टीन, सॉरी इसलिए फिफ्टीन को हमने यहाँ ऐसे ही लिख दिया है। फिर देखो नेक्स्ट थ्री की टेबल में तीनों ही आते हैं तो वन, फाइव और थ्री यहाँ इस तरह से लिख दिया। और नेक्स्ट देखो वन फाइव और थ्री लिखा है, थ्री को हम थ्री वन ज़ा लिख देंगे, फाइव को हम फाइव वन ज़ा फाइव लिख सकते हैं, है ना। तो इस तरह से पूरा स्प्लिट अप कर लिया इसे। और ये क्या है, इन्हें मल्टीप्लाई करोगे तो एलसीएम आ जाएगा। तो एलसीएम आ रहा है two into three into three into five, that is ninety, है ना। नाइन्टी इन तीनों का ही लो, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल है, है ना। मतलब नाइन्टी तीनों से एग्जैक्टली डिवाइड हो जाता है। अब क्या करेंगे हम, नाइन्टी लीस्ट कॉमन फैक्टर है, सॉरी लीस्ट कॉमन मल्टीपल है, जो तीनों से डिवाइड होता है, तो हम नाइन्टी में फाइव ऐड कर देंगे, जो कि क्या है नाइन्टी फाइव है। तो नाइन्टी फाइव हर एक केस में फाइव रिमाइंडर लीव करेगा, है ना। तो the required number here is ninety five. Next देखो, find the smallest four digit number which is divided by eighteen, twenty four and thirty two. तो स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर हमें यहाँ पर बताना है which is divisible by eighteen, twenty four and thirty two. तो स्मॉलेस्ट है, है ना, क्या निकालोगे यहाँ, एलसीएम। तो देखो क्या करोगे आप, एलसीएम जब आप निकालोगे कुछ इस तरह से सारे फैक्टर्स आप इनके बनाओ, है ना, एटीन, ट्वेंटी फोर, थर्टी टू, अलग अलग भी कर सकते हो आप कि एटीन का फैक्टर अलग से बना सकते हो। क्या होगा, टू नाइन ज़ा, फिर ये नाइन कैसे जा सकता है, थ्री थ्री ज़ा। इसी तरह ट्वेंटी फोर अलग से बना सकते हो आप। क्या करोगे, टू इंटू ट्वेल्व, फिर क्या करोगे, टू इंटू सिक्स, है ना।
उसके बाद क्या करोगे, टू इंटू थ्री, है ना, इस तरह से कर सकते हो। और जो थर्टी टू है उसको भी अलग से लिख सकते हो, क्या लिखोगे, two into sixteen, two into eight, two into four, two into two, है ना, इस तरह लिख कर अब एटीन क्या हो जाएगा, देखो कॉमन तो आप इस तरह कर ही सकते हो और अलग अलग मैं यहाँ आपको एक करके बता देती हूँ। एटीन है two into three into three, twenty four क्या है, ट्वेंटी फोर है two into two into two into three, thirty two है क्या, two into two into two into two into two, है ना, पांच बारी टू का मल्टीप्लिकेशन। कॉमन क्या आ रहा है, देखो एक तो ये टू आ गया, है ना, एक, हाँ बस यही कॉमन आ रहा है। थ्री तो देखो इस लास्ट वाले केस में है ही नहीं, तो थ्री हम कॉमन नहीं ले सकते। देखो ये टू है, इन तीनों को एक कॉमन बारी लिख लेंगे, है ना, एक कॉमन बारी हमने टू लिख लिया, यहाँ लिखते हैं कॉमन बारी, देखो टू लिख लिया और बाकी को एज इट इज़ लिख दो। ये थ्री इंटू थ्री यहाँ लिख दिया है ऐसे, उसके बाद ये two into two into three, इसी तरह से ये two into two into two into two, है ना, ये सब क्या कर दो, ये सारा आपस में मल्टीप्लाई करोगे क्या निकल जाएगा, एलसीएम निकल जाएगा, है ना। तो एक बार ये मैं पूरा मिटाती हूँ और एलसीएम निकालते हैं। देखो एलसीएम एटीन, ट्वेंटी फोर और थर्टी टू का ये सब आप मल्टीप्लाई करके लिख दो, आ जाएगा टू एटी एट, है ना, ये टू एटी एट आ रहा है। अब आपको क्या करना है, यहाँ स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर निकालना है। तो देखो टू एटी एट अगर एलसीएम है इन तीनों का, मतलब तीनों का लोएस्ट कॉमन फैक्टर है, तो टू एटी एट का जितने भी मल्टीपल होंगे, इसकी टेबल में जितने भी नंबर आते होंगे सभी एटीन, ट्वेंटी फोर और थर्टी टू के क्या होंगे, मल्टीपल्स होंगे, है ना, तीनों इनकी टेबल में जाते होंगे। तो आप टू एटी एट का एक ऐसा नंबर लिखो जो कि स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर हो अपने में। तो क्या करोगे आप, देखो two eighty eight is the smallest number which is exactly divisible by eighteen, twenty four and thirty two, but ये एक फोर डिजिट नंबर नहीं है। अब फोर डिजिट नंबर स्मॉलेस्ट क्या है, स्मॉलेस्ट आपको पता है थाउजेंड है, है ना, तो थाउजेंड से जस्ट छोटा नंबर, सॉरी जस्ट बड़ा नंबर होना चाहिए, है ना, और वो मल्टीपल होना चाहिए टू एटी एट का। क्या करोगे आप, देखो डिवाइड कर दो आप, है ना, डिवाइड करो थाउजेंड से, थाउजेंड को आप डिवाइड करो टू एटी एट से, तो क्या आ रहा है, थ्री ज़ा आ रहा है एट सिक्सटी फोर और रिमाइंडर बच रहा है वन थर्टी सिक्स। इसका मतलब ये एट सिक्सटी फोर जो है ये क्या है, ये तो एक मल्टीपल है ही ना टू एटी एट का, है ना। ये जो नंबर ये है thousand minus one eighty one thirty six, ये क्या है, ये है एट सिक्सटी फाइव, वो सॉरी एट सिक्सटी फोर, ये एक मल्टीपल है टू एटी एट का। इससे नेक्स्ट नंबर अगर हमें निकालना है जो टू एटी एट का मल्टीपल हो तो क्या करोगे, टू एटी एट को ऐड कर दोगे इसमें, वही किया हुआ है। आंसर यहाँ आ रहा है वन वन फाइव टू, है ना। ये फोर डिजिट नंबर भी है, है ना, और it is the smallest four digit number जो कि डिवाइड हो जाएगा, जो कि एटीन, ट्वेंटी फोर और थर्टी टू इन तीनों से एग्जैक्टली डिविजिबल होगा, है ना। आप एंड में यहाँ वर्ड प्रॉब्लम है तो ये ज़रूर लिखोगे, hence the required number is one one five two.
So thank you for watching. आज की क्लास के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and hit the bell icon, जिससे हम जब भी एक नई वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you. आप अपने डाउट्स, सजेशंस और आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हमें कमेंट करके बताएं।